ओपो F9 Pro के बाद दोस्तों आप Vivo V लाने वाला है एक नया स्मार्टफोन जिसका नाम होगा Vivo V11 Pro और ये फोन भी दोस्तों ओपो F9 Pro के तरह वाटर ड्रोप लाइक नौच के साथ आने वाला है लेकिन ये ओपो F9 Pro से थोड़ा सा खास होने वाला है क्योंकि इस फोन में Vivo V11 Pro के बारे में और आपको बताएंगे क्या कुछ फीचर्स के साथ लाउंच होने वाला है ये फोन कब तक लाउंच होगा क्या प्राइस हो सकती है सारी डीटेस जो है इस वीडियो में बताऊंगा तो जल्दी से आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपने इब इसपेक हैं वो भी सामने निकल के आए हैं अगर बात करें इस फॉन के बारे में तो इस फॉन में आपको मिलने वाली है 6.41 इंच की फुल एच्टी प्लेस डिस्पेय यहां पे आपको वाटर ड्रॉप लाइक नौज देखने को मिलेगा और इसका जो एसका एस्पेक्ट र इसके प्रोसेशर को लेकर तो यहां आपको मिलने वाला है स्ट्राइगन का 660 ka OQ10 प्रोसेशर तो पर्फोमेंस वाइस फोन जो है काफी अच्छा होने वाला है और काफी तगली पर्फोमेंस आपको देगा ये फौन अगर अगर हम बात करते हैं तो यहां पर 12 प्लस 5 मेग डूण रियर के मिलने वाला है एफ 1.8 एपर्चर्ट के सांथ बिल्कुल वहीन वहीन करें जैसा कि आपको वीव नैक्स में देखने को मिलता है और अगर हम बात करें फ्रेंट केमरा की तो फ्रेंट में आपको 25 मेगा बश्राइब्स लें जाएगा तो यहाँ पर आपको 6 GB तक की RAM और 128 GB तक की storage देहने को मिल सकती है वहीं एक variant ऐसा भी हो सकता है जिसमें आपको 4 GB की RAM और 64 GB की भी storage देहने को मिल सकती है बागी अगर अधर्चियों की बात करें यहाँ पर तो इस phone में आपको 3400 mh की battery मिलने वाली है और यह phone Android 8.1 Audio पे रन करने वाला है इस phone की खास बात करें तो यह आने वाला है in-display fingerprint sensor के सांथ तो यह काफी अच्छी बात है कि यह phone जो है in-display fingerprint sensor के सांथ आ रहा है जो के इस phone को OPPO F9 Pro से अलग कर देता है और इस phone का weight तकरीबन 156 gram होने वाला है तो यह है complete scene Vivo V11 Pro का अगर इसके launch date को लेके बात करें तो यह phone बताया जा रहा है कि 6 September को launch होने वाला है इंडिया में कब launch होगा यह confirm नहीं है अभी तक और इसके price को लेके बात करें तो जो spec इस phone में दिये गए हैं मुझे है जहां तक लग रहा है कि इसकी price जो है 30,000 के आसपास हो सकती है इंडिया में लेकिन अभी price को लेके कुछ भी कहना मुश्किल है सायद इससे ज़्यादा भी हो सकती है या फिर इससे कम भी हो सकती है लेकिन phone को अगर आप देखे अगर आप इसपेक देखे तो काफी कमाल का phone होने वाला है आपको in display fingerprint sensor देखने हो मिल जा रहा है काफी अच्छा design देखने को मिल रहा है और overall जो चीज़े दी गई है वो भी काफी अच्छी दी गई है तो ऐसे में आप दोस्तों मुझे जरूरू से बताईएगा comment में कि अब जो है आप Oppo F9 Pro को लेंगे या फिर इंतजार करेंगे Vivo V11 Pro का क्योंकि Vivo V11 Pro में आपको कुछ advanced features मिल रहे हैं तो ऐसे में Vivo V11 Pro का भी इंतजार करना सही रहेगा लेकिन price के मामले में Vivo V11 Pro सायद के ज्यादा price के साथ आने वाला है तो बस दोस्तों ये था छोटा सा update Vivo V11 Pro को लेके I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, helpful लगे तो इस वीडियो को like और share जरूख़़ए अपने दोस्तों के साथ और हमें comment में जरूर बताएं कि ये phone क्या आप अगर 30,000 के price के नीचे launch होता है तो लेना चाहेंगे मैं मिलता हूँ आपसे लिए किसी वीडियो में दबता के लिए